आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज के video में हम लोग पढ़ने वाले हैं exercise 3.3 का question number छठा। question number छठा है, पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, उनकी वर्तमान आयु क्या है? तो प्रश्न को बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे, तो प्लीज़ video को आखिरी तक देखिएगा, उसके बाद ही आप स्किप कीजिएगा। आखिरी तक देखिएगा तो आपको यकीनन प्रश्न को समझ में पूरी तरीके से आएगा। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न में जो चीज़ पूछा है हम उसको मान लेंगे, यानी वर्तमान आयु पूछा गया है। तो जैकब और उसके पुत्र की वर्तमान आयु को हम लोग क्या कर लेंगे, मान लेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे हल लिखकर, माना कि माना कि जैकब जैकब की वर्तमान आयु, या फिर उम्र भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो वर्तमान उम्र क्या है, एक्स वर्ष। उसके बाद फिर लिखेंगे माना कि जैकब के पुत्र, ठीक है, जैकब के पुत्र की वर्तमान आयु, ठीक है, इसका मतलब वर्तमान आयु यानी उम्र, वो है वाई वर्ष। इस तरीके से मान लेने के बाद प्रश्नानुसार हम लोग जैसे प्रश्न में बोला है वैसे हिसाब से हम लोग यहाँ पर समीकरण को निकालेंगे। यहाँ पर क्या बोला गया है, पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखिए वर्तमान आयु निकाले, यानी वर्तमान में उसका उम्र एक्स और वाई वर्ष हो रहा है, लेकिन पाँच वर्ष बाद क्या हो जाएगा तो वो हम लोग निकालेंगे। तो यहाँ लिखेंगे ऊपर में पाँच वर्ष बाद, ठीक है, उसके बाद अंडरलाइन कर देंगे, पाँच वर्ष वर्ष बाद जैकब की आयु, जैकब की उम्र या फिर आप आयु भी लिख सकते हो। तो जैकब की आयु यानी उम्र क्या हो जाएगी, यदि मान के चलिए किसी व्यक्ति का उम्र वर्तमान में 20 साल हो रहा है तो 5 साल बाद क्या हो जाएगा उसका उम्र 25 साल, यानी 5 20 में जुट जा रहा है, 20 में 5 जुट जा रहा है। उसी तरह यहाँ पर वर्तमान आयु जैकब की एक्स है, तो एक्स में क्या करेंगे, 5 वर्ष जोड़ देंगे, तो यह जो हो जाएगा वह 5 वर्ष बाद जैकब की उम्र हो जाएगी। इसके बाद 5 वर्ष बाद जैकब के पुत्र, पुत्र की आयु को हम लोग निकालेंगे, तो वह क्या हो जाएगा, लिखेंगे जैकब की पुत्र की आयु, पुत्र की उम्र या फिर आयु, जो भी आपको मन लगे वो लिख दीजिएगा। वर्तमान में वाई है तो 5 वर्ष बाद 5 जुट जाएगा यानी प्लस हो जाएगा, तो यह हो जाएगा जैकब के पुत्र की वर्तमान आयु। उसके बाद प्रश्न में क्या बोला गया है, 5 वर्ष बाद जैकब की आयु, जैकब की आयु क्या है, एक्स प्लस फाइव, जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से, तो उसकी पुत्र की आयु क्या है, y प्लस फाइव, तीन गुनी हो जाएगी। यानी ये जो जैकब है वह अपने पुत्र से तीन गुना उम्र का हो जाएगा पाँच वर्ष बाद। तो बराबर इसको करेंगे तो ये बराबर होगा नहीं, क्योंकि ये तो तीन गुने उम्र में ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसको भी क्या करेंगे, तीन गुना कर देंगे उसके पुत्र को, तो ये अब बराबर हो चुका है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से एक समीकरण निकाल लेंगे। तो लिखेंगे x प्लस फाइव बराबर, इसको गुना करेंगे तो हो जाएगा थ्री वाई प्लस पाँच दिया पंद्रह। वाई वाले टर्म को इधर ले आएंगे और संख्या वाले को टर्म को संख्या की तरफ भेज देंगे, यानी x ये थ्री वाई इधर आके माइनस में थ्री वाई बराबर यहाँ पर पंद्रह बच जाएगा और पाँच इधर आएगा तो माइनस में पाँच हो जाएगा। तो x माइनस थ्री वाई बराबर हो जाएगा पंद्रह में पाँच घटेगा तो बचेगा दस। ये समीकरण नंबर वन हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पर आगे अगर प्रश्न को पढ़ते हैं तो बोला है पाँच वर्ष पूर्व, तो पाँच वर्ष पूर्व का मतलब होता है पहले, ठीक है, पहले यानी मान के चलिए किसी व्यक्ति का उम्र बीस साल है, ठीक है, तो पाँच साल पहले उसका उम्र कितना हो जाएगा, यानी माइनस पाँच का करेंगे तो उसका पाँच साल पूर्व क्या हो जाएगा, पंद्रह वर्ष हो जाएगा, पंद्रह वर्ष था, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज़ हम लोग जिस तरह से पाँच वर्ष बाद निकाले उसी तरह हम लोग क्या करेंगे, पाँच वर्ष पूर्व निकालेंगे। तो लिखेंगे पाँच, पाँच वर्ष पूर्व, ठीक है। उसके बाद अंडरलाइन करके यहाँ पर सबसे पहले जैकब की उम्र को लिखेंगे, पाँच वर्ष पूर्व जैकब की उम्र बराबर क्या करते हैं, वर्तमान आयु में घटा देते हैं पाँच वर्ष, तो यही हो जाएगा पाँच वर्ष पहले जैकब का उम्र था। उसके बाद जैकब के पुत्र के उम्र, तो लिखेंगे जैकब का पुत्र का उम्र बराबर क्या हो जाएगा, वर्तमान में वाई था, पाँच घटा देंगे वही हो जाएगा पाँच साल पहले उसका क्या उम्र था जैकब के पुत्र का। अब हम लोग प्रश्न को दोबारा पढ़ते हैं। पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु क्या है, x माइनस फाइव लिखेंगे, x माइनस फाइव उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी। उसके पुत्र की आयु क्या है, y माइनस फाइव, यह क्या है, सात गुना है, यानी यह सात गुना हो जाता है, हो, सात गुना हो गया था, ठीक है, पाँच वर्ष पहले। तो यहाँ पर इसको यदि हम बराबर करते हैं तो क्या बराबर है, नहीं, इसको भी सात गुना करना होगा उसके पुत्र की आयु, तभी ये बराबर हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पर इसको हम लोग क्या करते हैं, समीकरण के रूप में इसको पहले हल करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे x माइनस फाइव बराबर सात गुना होगा y से, तो क्या हो जाएगा सेवन वाई, और ये माइनस फाइव से गुना होगा तो प्लस इंटू माइनस माइनस और सात पच्चे पैंतीस। यहाँ पर देखिए x हो जाएगा, ये सेवन वाई इधर आके प्लस से माइनस में हो जाएगा बराबर, ये यहाँ पर माइनस थर्टी फाइव और ये माइनस फाइव इधर आके प्लस में हो जाएगा, तो x माइनस सेवन वाई बराबर पाँच घटेगा थर्टी फाइव में तो माइनस में तीस हो जाएगा। इसको समीकरण नंबर दो मान लेना है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, प्रतिस्थापन विधि का यूज़ करेंगे हल करने के लिए। तो लिखेंगे यहाँ पर सबसे पहले समीकरण वन से, समीकरण वन से यानी समीकरण नंबर वन क्या है, x माइनस थ्री वाई बराबर टेन। यहाँ पर x को अलग कर देंगे और बाकी सबको एक तरफ भेज देंगे। तो यहाँ पहले से दस था, ये माइनस थ्री वाई बराबर के इधर आके प्लस में थ्री वाई हो जाएगा। इसको समीकरण नंबर तीन मान लेना है। इसके बाद फिर लिखेंगे x का मान, x का मान समीकरण टू में रखने पर, टू में रखने पर, ठीक है, ये टू है, थ्री मत समझिएगा, ये टू में रखने पर। समीकरण नंबर टू क्या है, x माइनस सेवन वाई बराबर माइनस तीस, ठीक है। यहाँ पर x के जगह पर ये वाला मान रखेंगे तो क्या है ये दस प्लस थ्री वाई फिर माइनस सेवन वाई बराबर माइनस तीस, ठीक है। उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए दस को उधर भेज देते हैं तो यहाँ पर ये माइनस में सात वाई और प्लस में तीन वाई, ये घटेगा, सात में तीन घटेगा तो माइनस में चार वाई बचेगा, इज इक्वल टू माइनस तीस यहाँ पहले से था, दस इधर से यहाँ पर आया तो ये प्लस से माइनस दस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस फोर वाई बराबर, यह भी माइनस में तीस है, ये भी माइनस में दस है, दोनों जुड़ जाएगा तो माइनस चालीस हो जाएगा। उसके बाद फिर वाई बराबर क्या हो जाएगा, माइनस चालीस बटा माइनस चार, ये माइनस माइनस कट गया और चार दहिए चालीस, यानी y का मान दस निकला, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, x का मान निकालेंगे तो लिखेंगे y का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण नंबर तीन क्या है, यहाँ पर देखिए x बराबर दस प्लस थ्री वाई, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे x बराबर दस प्लस, उसके बाद फिर लिखेंगे थ्री, फिर गुने y का मान क्या आया दस, तो यहाँ पर लिख देंगे दस, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको आगे सॉल्व करेंगे। आगे हो जाएगा x बराबर दस प्लस दस तिया तीस, तो x बराबर क्या हो जाएगा तीस और दस चालीस, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने x को क्या माना था, जैकब की वर्तमान आयु, तो लिख देंगे जैकब की वर्तमान आयु या फिर उम्र भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बराबर कितना हो जाएगा चालीस वर्ष, ठीक है। उसके बाद जैकब के पुत्र की वर्तमान आयु, जैकब के पुत्र की वर्तमान आयु बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर y क्या था 10, यानी 10 वर्ष। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको यह प्रश्न पूरी तरीके से यदि समझ में आया हो तो प्लीज़ video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।